हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का प्रीलिम्स 2023 के क्वेश्चन एंड आंसर सीरीज़ में। स्टूडेंट्स, अगर हम बात करें इस सीरीज़ के बारे में तो इस सीरीज़ के अंदर हम आपका जो स्टैटिक पार्ट है, जो आपका करंट अफेयर का पार्ट है, उसको यहाँ पे प्रॉपर रिवाइज करवाएंगे। मोर देन 1000 के आसपास जो क्वेश्चंस हैं वो हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे और आपका जो सभी पार्ट्स हैं, जो स्टैंडर्ड बुक्स हैं, वो रिवाइज करवाई जाएंगी इस सीरीज़ के अंडर में। तो आप रेगुलरली इस सीरीज़ के अंदर जो भी क्वेश्चंस डिस्कस किए जाते हैं, चाहे वो आपके प्रीवियस ईयर के हों, चाहे आपका कोई भी इंपॉर्टेंट एग्जाम्स जो यूपीएससी के द्वारा कंडक्ट करवाए जाते हैं, तो उन सभी क्वेश्चंस को भी इंक्लूड किया गया है इस सीरीज़ के अंदर में। आप रेगुलरली इनका रिवाइज ज़रूर से कीजिए, कम से कम 4 से 5 बार इनको रिवाइज करना। अच्छे से इनको रिवाइज करोगे तो ही आपको ये जो टॉपिक्स हैं वो याद रह पाएंगे। 2023 का जो प्रीलिम्स का पेपर है, क्योंकि एग्जामिनेशन का जो प्रो-, जो आपके ऊपर जो प्रेशर होगा एग्जाम हॉल के अंदर, तो अगर आपने कोई किसी भी टॉपिक को, किसी भी किताब को अगर अच्छे से याद नहीं किया है तो हो सकता है कि आप एग्जाम का जो पे-, पेपर के अंदर जो प्रेशर की वजह से उस टॉपिक को भूल सकते हो। हो सकता है कि आप राजा का जो नाम है वो कंफ्यूज हो, कोई लोकेशन का जो नाम है उससे आप कंफ्यूज हो। तो इसको प्रॉपर रिवाइज ज़रूर करना, क्योंकि रिवीजन की एक अपनी वैल्यू है, उसको आप ज़रूर मेंटेन रखना। तो आज का जो डिस्कशन है उसको स्टार्ट करते हैं। स्टूडेंट्स, अगर हम बात करें हमारे फर्स्ट टॉपिक के बारे में, फर्स्ट क्वेश्चन के बारे में, तो फर्स्ट क्वेश्चन के अंदर पूछा गया है कि कुछ सेट ऑफ कंट्रीज का जो नाम है वो दिया गया है और इनमें से कौन सी कंट्री है जो बिम्स्टेक जो ऑर्गेनाइजेशन है, जो ग्रुप है, उसके पार्ट है। अगर हम बात करें स्टूडेंट्स बिम्स्टेक के बारे में, तो BIMSTEC basically Bay of Bengal का एक इनिशिएटिव है। बे ऑफ बंगाल की जो कंट्रीज हैं उनका एक इनिशिएटिव है, Bay of Bengal initiative for multi sectoral technical and economic cooperation का ये ऑर्गेनाइजेशन है। सबसे पहले ये जो ऑर्गेनाइजेशन का जो इस्टेब्लिशमेंट है वो आपको 1997 के समय देखने के लिए मिलता है। बैंकॉक का एक डिक्लेरेशन है, उसकी वजह से ये एग्जिस्टेंस के अंदर आता है। बट बाद में इस जो समय के साथ ही म्यांमार इसको ज्वाइन करता है। उसके बाद में आपको देखने के लिए मिलेगा कि 2004 के समय में, जो 2004 का जो समय है उसके अंदर आपको देखने के लिए मिलेगा कि जो नेपाल और भूटान है वो भी इसको ज्वाइन करेंगे, नेपाल और भूटान। और उसके साथ ही ये जो है ये बिम्स्टेक का ऑर्गेनाइजेशन है वो बनता है। साउथ एशिया और साउथ ईस्ट एशिया के लिए एक ब्रिज के रूप में काम करता है बिम्स्टेक। अगर हम साउथ एशिया के कंट्रीज़ की बात करें तो 5 कंट्री ऐसे हैं जो साउथ एशिया के यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेंगे। इसको याद करने का एक तरीका है बी बी आई एन। ये एक बेसिकली एक ग्रुप है। बी बी आई एन किसका ग्रुप है? बांग्लादेश, भूटान, इंडिया और नेपाल। इनका एक मोटर व्हीकल एग्रीमेंट भी था जिसको भूटान ने रिजेक्ट किया था। बी बी आई एन ये 4 कंट्री हैं।
इसके अलावा आपको बी बी I N के अलावा जो श्रीलंका जो है वो भी आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा। और साउथ ईस्ट एशिया के जो दो कंट्री हैं वो हैं म्यांमार और थाईलैंड। जो म्यांमार है और थाईलैंड है वो आपको देखने के लिए मिलेंगे। तो स्टूडेंट्स इसका जो राइट आंसर है वो है बी आंसर। ए के अंदर भी जो कंट्रीज का जो ग्रुप है वो सही है, पर थाईलैंड और म्यांमार को अगर देखा जाए तो अगर ए और बी में कंपेयर करें तो करेक्ट जो आंसर है वो आपको देखने के लिए मिलेगा बी। सी के अंदर अगर हम बात करें तो आप देखिए कि यहाँ पे मालदीव को ऐड किया गया है, डी के अंदर इंडोनेशिया को ऐड किया गया है, तो ये कोई भी इसका जो पार्ट है वो नहीं है। राइट आंसर यहाँ होगा बी। बिम्स्टेक के अगर हेडक्वार्टर के बारे में बात करें, हेडक्वार्टर इसका बांग्लादेश की जो कैपिटल है ढाका, वहाँ पे सिचुएटेड है। बिम्स्टेक के लिए कंसर्न भी है। कंसर्न ये है कि जो बिम्स्टेक की जो मीटिंग्स हैं वो आपको रेगुलरली नहीं देखने के लिए मिलती हैं, तो एक सबसे बड़ा कंसर्न है वो बिम्स्टेक के लिए यही है। स्टूडेंट्स अगर हम बात करें नेक्स्ट टॉपिक के बारे में तो नेक्स्ट टॉपिक है जो रीजनल ब्लॉक्स हैं उनके हेडक्वार्टर के रिगार्डिंग में ये जो टॉपिक है ये पूछा गया है। तो हमारा रीजनल ब्लॉक के बारे में आपको पता होना चाहिए। आप देखिए कि सबसे पहले ईयू के बारे में पूछा गया है, यूरोपियन यूनियन। यूरोपियन यूनियन का जो इस्टेब्लिशमेंट है वो आपको 1948 के समय में देखने से मिलता है कि 1948 के समय में वहाँ पे जो अलग-अलग कमेटीज़ बनती हैं जिसके अंदर पेरिस की ट्रीटी है लेटर फेज में आएगी, और रिसेंटली जो ट्रीटी ऑफ लिस्बन है 2009 के समय में वो यूरोपियन यूनियन के इस्टेब्लिशमेंट के रिगार्डिंग में ये डिफरेंट डिफरेंट ट्रीटीज़ हैं वो देखने के लिए मिलती हैं। यूरोपियन यूनियन 27 कंट्रीज़ का एक ग्रुप है, जो यूरोप के जो कंट्रीज़ हैं उनका ये ग्रुप है। अगर हम इसके हेडक्वार्टर की बात करें तो ब्रुसेल्स है, जिसको लुक्समबर्ग के नाम से भी जानते हैं, ब्रुसेल्स, वहाँ पे इसका जो हेडक्वार्टर है वो लोकेटेड है, वियना के अंदर नहीं है। सेकंड अगर हम बात करें स्टूडेंट्स आसियान के बारे में, आसियान एक 10 कंट्रीज का ग्रुप है जिसका जो हेडक्वार्टर है वो जकार्ता के अंदर है। जो बिग फाइव कंट्रीज हैं उनके द्वारा 1967 के समय में आसियान के जो 1967 है उसके अंदर एक बैंकॉक डिक्लेरेशन होता है। जैसे अभी हमने बिम्स्टेक के अंदर बैंकॉक डिक्लेरेशन को डिस्कस किया है, वैसे ही बैंकॉक डिक्लेरेशन आसियान के रिगार्डिंग में भी है। तो आसियान के ये जो 10 कंट्रीज हैं जिसमें 5 जो बिग पावर्स हैं वो यहाँ पे मिलते हैं और उसके बाद में लेटर फेज में और कंट्रीज हैं वो उसको ज्वाइन करते हैं। 10 कंट्रीज को याद करने का एक तरीका है M B B S, M B B S, P T V, M B B S, P T V. P T V पहले एक चैनल हुआ करता था पंजाब के रिगार्डिंग में, पी टी वी, एल आई सी। तो ये याद करने का तरीका क्या है, यहाँ पे देखिए कि मलेशिया है, यहाँ पे एक इसके अंदर एक, एक जो इम्पोर्टेंस ये भी है कि आपको यहाँ पे पता होना चाहिए कि बी का जो मीनिंग है वो बी का मीनिंग यहाँ पे बर्मा को रखा गया है, जो म्यांमार का एंशिएंट नेम हुआ करता था बर्मा। तो यहाँ पे आप देखिए कि मलेशिया है, बर्मा है, ब्रुनी है, सिंगापुर है, फिलीपाइंस है, थाईलैंड है, वियतनाम है, लाओस है, इंडोनेशिया है और कंबोडिया है। ये टेन कंट्रीज हैं बिम्स्टेक का। इंडिया का बिम्स्टेक के साथ में जो रिलेशन है वो आपको देखने के लिए मिलता है। एक दिल्ली डिक्लेरेशन भी है इंडिया और बिम्स्टेक, इंडिया और आसियान के जो कंट्रीज हैं उनके लिए। थर्ड अगर हम बात करें स्टूडेंट, थर्ड है ओपेक के बारे में। Organisation of petroleum export countries का जो ऑर्गेनाइजेशन है जो 1960 के समय इस्टेब्लिशमेंट में आया और उसका जो हेडक्वार्टर है वो वियना के अंदर है। ओपेक का जो इस्टेब्लिशमेंट है वो आपको बगदाद कॉन्फ्रेंस के थ्रू देखने के लिए मिलेगा। 1960 के अंदर एक बगदाद कॉन्फ्रेंस हुई थी। इराक, कुवैत, सऊदी और वेनेजुएला की जो कंट्रीज हैं उनके द्वारा ये जो कॉन्फ्रेंस है वो ऑर्गेनाइज की गई थी और इसका जो हेडक्वार्टर है वो वियना के अंदर है। आप देखिए कि ओपेक का जो हेडक्वार्टर है वो वियना के अंदर है, आसियान का जो हेडक्वार्टर है वो जकार्ता के अंदर है और यूरोपियन यूनियन का जो हेडक्वार्टर है ये ब्रुसेल्स के अंदर है, लुक्समबर्ग जिसको बोलते हैं। तो तीनों के अंदर मैच नहीं है, तो डी यहाँ पे आंसर होगा। स्टूडेंट्स नेक्स्ट टॉपिक के बारे में बात करें, यहाँ पे ऑल इंडिया सेंसस के बारे में बात की गई है कि पहली बार हमारा जो ऑल इंडिया सेंसस है वो कब अटेम्प्ट किया गया था। आप देखिए कि 1872 का जो समय है उस समय में हमारे यहाँ पे वॉइसरॉय हुआ करते थे, मायो नाम के जो पर्सन हैं वो वॉइसरॉय हुआ करते थे। तो उन्हीं के समय में हमारा जो पहली बार जो सेंसस है वो अटेम्प्ट किया गया था 1872 के समय में। अब आप देखिए कि रेगुलर कब से है हमारा जो सेंसस, वो रेगुलर आपको 1881 के समय देखने के लिए मिलता है। और 1881 के समय हमारे वॉइसरॉय कौन हुआ करते थे, रिपन नाम के जो पर्सन हैं, लॉर्ड रिपन, जिनके समय जो इल्बर्ट बिल कंट्रोवर्सी है, इनको लो father of local self government के फादर के रूप से भी जाना जाता है लॉर्ड रिपन को। तो आप देखिए कि रिपन के समय से ये कंटिन्यूअस है हमारा जो सेंसस है, और ये पहली बार जो अटेम्प्ट है जो प्रैक्टिस किया गया था वो लॉर्ड मायो के समय किया गया था। लॉर्ड मायो के द्वारा क्या-क्या काम किए गए हैं, एक तो स्टेटिस्टिकल जो ऑर्गेनाइजेशन है उसको इस्टेब्लिश किया इंडिया के अंदर में। इनके द्वारा जो मायो कॉलेज हैं वो भी इस्टेब्लिश की गई हैं। पुराने समय में जो ब्यूरोक्रेट्स हुआ करते थे उनका वहाँ पे ट्रेनिंग के लिए, उनको पढ़ाने के लिए, जो एरिस्टोक्रेट फैमिलीज हुआ करती थी उनके बच्चों के लिए मायो कॉलेज आज भी सिचुएटेड है राजस्थान के अंदर, अजमेर के अंदर सिचुएटेड है, और एक दो जगह और हैं जहाँ पे भी मायो कॉलेज है वो सिचुएटेड है। तो स्टूडेंट्स ये लॉर्ड मायो और लॉर्ड रिपन के बारे में है। प्रेजेंट समय में अगर हम सेंसस की बात करें तो रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया हैं, जो रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया हैं जो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंडर में आते हैं, उनके द्वारा जो सेंसस है वो कंडक्ट की जाती है। स्टूडेंट्स यहाँ पे सेंसस की बात की गई है तो आपको सिटीजन्स के बारे में भी पता होना चाहिए। आर्टिकल फाइव टू इलेवन के अंदर है जो यहाँ पे सिटीजन्स है उनको सिटीजनशिप की है उसकी बात की गई है। यहाँ पे आर्टिकल 11 के अंदर बताया गया है कि पार्लियामेंट को अल्टीमेट अथॉरिटी है, कॉन्स्टिट्यूशन ने बताया है।
पार्लियामेंट की अथॉरिटी के बारे में। अगर हम बात करें स्टूडेंट्स यहाँ पे हमारे सिटीजनशिप को गेन करने के जो पांच तरीके हैं उनको भी आपको पता होना चाहिए। बाय बर्थ है, बाय रजिस्ट्रेशन है, बाय एक्विजिशन है, बाय नेचुरलाइजेशन है और डिसेंट के थ्रू आप अपना जो यहाँ पे सिटीजनशिप है उसे गेन कर सकते हो। अभी रिसेंटली जो सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट था वो कंट्रोवर्सी के अंदर में था काफ़ी वजह से कि वहाँ पे रिलीजन को एक क्राइटेरिया माना गया था। हमारे जो नाइबर कंट्रीज हैं वहाँ पे जो रिलीजियस माइनॉरिटीज़ हैं उनके प्रोसिक्यूशन की वजह से हमारी कंट्री ने वासुदेव कुटुम्बकम का जो कॉन्सेप्ट है वो अडॉप्ट किया और उन सभी लोगों को welcome करने के रिगार्डिंग में था। तो यहाँ इसी वजह से वो कंट्रोवर्सी में था। आप देखिए कि जो सिटीजनशिप गेन करने के जो तरीके हैं इसके अंदर आपको जो रिलीजन है वो देखने के लिए नहीं मिलेगा। इसके अलावा स्टूडेंट्स अगर हम बात करें कि वो तो हमने सिटीजनशिप के बारे में बात की गई। रिसेंटली हमारे यहाँ पे दो ऐसी कम्युनिटीज़ हैं जो बांग्लादेश से प्रोसिक्यूट आए थे, चकमा और हजोंग। चकमा और हजोंग नाम की दो कम्युनिटीज़ हैं जिनके बारे में सुप्रीम कोर्ट के द्वारा गाइडलाइंस दी गई हमारी गवर्नमेंट को कि इनको जो सिटीजनशिप है वो प्रोवाइड की जाए। चकमाज के अगर हम बात करें वो बुद्धिस्ट कम्युनिटी से बिलोंग करती हैं, हजोंग बेसिकली हिंदूज़ हैं। तो स्टूडेंट्स वो भी आपको पता होना चाहिए। अगर हम बात करें तो यहाँ पे राइट आंसर होगा 1872। अगर हम बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में, नेक्स्ट क्वेश्चन है खजुराहो टेम्पल्स के बारे में, जो कि आपको खजुराहो की जो जगह है मध्य प्रदेश के अंदर, वहाँ पे इनके जो टेम्पल्स हैं वो देखने के लिए मिलते हैं। इसमें केंद्रीय महादेव भी है। सैंड मेड, ये जो सैंड स्टोन है उसका यूज़ किया गया है सभी टेम्पल्स के अंदर में, तो फर्स्ट स्टेटमेंट करेक्ट है। सेकंड के अंदर आप देखिए कि जो सोलंकी डायनेस्टी है उसका नाम बताया गया है, तो सोलंकी डायनेस्टी नहीं है। यहाँ पे जो चंदेला रूलर्स हैं उनके द्वारा जो खजुराहो के जो टेम्पल्स हैं उनको कंस्ट्रक्ट कराया गया, उनके द्वारा इनको पैट्रोनाइज किया गया, करवाया गया। यहाँ पे अगर हम खजुराहो ग्रुप ऑफ स्कूल की बात करें जहाँ पे जो टेम्पल है वो कंस्ट्रक्ट किए गए हैं, तो यहाँ पे आपको लेविसली डेकोरेटेड जो वॉल्स हैं वो देखने के लिए मिलेंगी। इंटीरियर भी और एक्सटीरियर भी दोनों तरीके से उनको कार्विंग है वो की गई है दीवारों के ऊपर में, खजुराहो स्कूल ऑफ टेम्पल आर्किटेक्चर के अंदर में। यहाँ पे आपको पंचायतन स्टाइल ऑफ जो आर्किटेक्चर है वो देखने के लिए मिलेगा। और जो वात्स्यायना का जो कामासूत्रा का जो कॉन्सेप्ट है वो इरोटिक जो इमेजेज हैं, इरोटिक जो थीम्स हैं वो आपको देखने के लिए मिलेंगी। तो स्टूडेंट्स इसके अलावा अगर हम बात करें इंपॉर्टेंट टेम्पल्स के बारे में, तो इंपॉर्टेंट टेम्पल वहाँ पे हैं, केंद्र केंद्रीय महादेव है, लक्ष्मण झूला है जो NCERT के अंदर मेंशन किया गया है लक्ष्मण टेम्पल को, आप उसके बारे में ज़रूर से रीड करना। आर्ट एंड कल्चर की जो रेड बुक है इलेवंथ की जो NCERT है उसके अंदर उसको मेंशन किया गया है। तो ये आपको देखने के लिए मिलेगा इस खजुराहो जो टेम्पल के अंदर में। सोलंकी डायनेस्टी के बारे में बात करें, गुजरात के अंदर सिचुएटेड है और जो भीमा नाम के रूलर हुआ करते थे वो सोलंकी डायनेस्टी से बिलोंग किया करते थे, जिनके द्वारा मोधेरा का जो सन टेम्पल है वो क्रिएट किया गया है। रानी की वाव भी इन्हीं से एसोसिएटेड जो रानी है जिनके द्वारा बनाई गई है, गुजरात के पाटन जो डिस्ट्रिक्ट है उसके अंदर वो सिचुएटेड है, काफ़ी फेमस है। तो ओनली वन यहाँ पे करेक्ट होगा।
नेक्स्ट अगर हम बात करें स्टूडेंट्स क्वेश्चन के बारे में, माउंट कैलाश के बारे में पूछा गया है कि माउंट कैलाश का जो रावण सेकिंग है या रावण की खाई हुई इसको बोला जाता है, तो जो रावण सेकिंग जो यहाँ पे टेम्पल है वो कहाँ पे सिचुएटेड है। तो स्टूडेंट जो कैलाशनाथ का जो यहाँ पे रावण सेकिंग जो, जो यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा आपको, ये आपको एलोरा के जो केव्स हैं उनके वहाँ पे जो टेम्पल है वो बनाया गया है केव नंबर 16 के अंदर में। जो एलोरा की जो केव्स के बारे में अगर हम बात करें, एलोरा की केव्स के अंदर आपको Hinduism as well as the अगर हम बात करें जो बुद्धिज़्म का जो इन्फ्लुएंस है वो भी आपको देखने के लिए मिलती हैं। एक से लेकर जो 12 नंबर केव हैं वो बुद्धिस्ट हैं, एक से लेकर 12 नंबर जो केव्स हैं वो बुद्धिस्ट हैं। 13 से लेकर जो 29 तक की जो केव्स हैं वो हिंदू केव्स हैं। और इसके अलावा अगर हम बात करें तो 30 से लेकर 34 हैं वो जैन केव्स हैं। तो बुद्धिज़्म है, हिंदुइज्म है और जैनिज्म है, उनका इन्फ्लुएंस आपको देखने के लिए मिलेगा। इस एलोरा की जो टेम्पल आर्किटेक्चर है या जो केव्स हैं इनका जो कंस्ट्रक्शन है वो बेसिकली राष्ट्रकूट डायनेस्टी और जो जो जैन केव्स हैं, जो जैन केव आपको देखने के लिए मिलेंगी केव नंबर 30 से लेकर 34 के अंदर में, ये जैन केव्स को यहाँ पे कंस्ट्रक्ट कराया गया था जो देवगिरी से यादव डायनेस्टी रूल किया करती थी उनके द्वारा। स्टूडेंट्स तुगलक डायनेस्टी जब पावर के अंदर आती है दिल्ली सल्तनत के समय में, तो उसके एक राजा होते हैं मोहम्मद बिन तुगलक। मोहम्मद बिन तुगलक यहीं ये जो देवगिरी है जिसके लिए वो विजिट करेंगे, अपनी जो कैपिटल है उसको शिफ्ट करते हैं दिल्ली से। उनकी जो तीन मैड डिसीजंस हैं जिनमें एक डिसीजन इसको भी माना जाता है कि वो देवगिरी के लिए जाते हैं वहाँ पे, और देवगिरी को लेटर फेज में दौलताबाद के नाम से जाना जाता है। तो स्टूडेंट्स अगर हम बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जो नॉन बैंकिंग फाइनेंस कंपनी है, नॉन बैंकिंग फाइनेंस कंपनी के रिगार्डिंग में क्वेश्चन है। बेसिकली पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि नॉन बैंकिंग फाइनेंस कंपनी क्या होती हैं। कंपनीज एक्ट एटीन नाइनटीन फिफ्टी सिक्स के थ्रू ये बनती हैं। ये यहाँ पे जो डिपॉजिट है वो एक्सेप्ट कर सकती हैं, ओनली जो टर्म डिपॉजिट होता है वो ही यहाँ पे एक्सेप्ट कर सकती हैं। बट अगर हम बात करें कि डिमांड डिपॉजिट, अब आपको ये पता होना चाहिए कि दो तरीके के जो डिपॉजिट हैं वो हम बैंक के अंदर करते हैं। एक तो होता है टाइम डिपॉजिट। अब टाइम डिपॉजिट क्या होगा? टाइम डिपॉजिट जैसे कि देखिए आपने एफडी करवाई, जो फिक्स्ड डिपॉजिट है वो करवाया बैंक के अंदर में 5 लाख रुपए का, आप उस, आपने उसको डिपॉजिट करवा दिया। जब आपका वहाँ पे 5 साल का जो टाइम पीरियड है 5 लाख का वो कंप्लीट होगा तो आप उसको जब रिमूव करोगे तो जब आपको वो प्रॉपर जो इंटरेस्ट है वो आपको मिलेगा। अगर आप उसको समय से पहले अगर आप उसको रिडीम कराना चाहोगे तो आपका कुछ जो पैसा वैसा है वो उसके अंदर कट जाएगा। तो इस तरीके की जो एक्टिविटीज़ हैं वो आपको नॉन बैंकिंग फाइनेंस कंपनी के अंदर भी देखने के लिए मिलेंगी। ये टाइम डिपॉजिट है। बट अगर हम बात करें डिमांड डिपॉजिट है तो डिमांड डिपॉजिट बेसिकली आप बैंक के अंदर गए और अपना जो अकाउंट है उससे पैसा निकलवाने की कोशिश किए, वो आपको यहाँ पे नहीं देखने के लिए मिलेगा नॉन बैंकिंग फाइनेंस कंपनीज के द्वारा। इसके अलावा नॉन बैंकिंग फाइनेंस कंपनीज के द्वारा जो पेमेंट एंड सेटलमेंट का पार्ट के अंदर नहीं आती हैं क्योंकि कंपनीज एक्ट के अंदर बनी हैं, वो आपको बैंकिंग एक्ट के थ्रू देखने के लिए मिलेगा। तो ये यहाँ पे बेसिकली मेन रीजन है जिसकी जिसकी वजह से इनके द्वारा जो डिमांड डिपॉजिट की जो एक्टिविटी है वो नहीं कैरी आउट की जा सकती हैं। इसके अलावा इनको यहाँ पे अलाउ भी नहीं है कि ओपन करें, यहाँ पे जो सेविंग अकाउंट्स हैं उनको ये ओपन करें, ये भी इनको बेसिकली अलाउ नहीं है। लोन्स ये प्रोवाइड करती हैं जो छोटे-छोटे जो माइक्रो फाइनेंस इंस्टीट्यूशंस हैं या जो एसएसजी हैं, सेल्फ हेल्प ग्रुप्स हैं, उनको ये जो लोन्स हैं, इन्वेस्टमेंट है वो यहाँ पे प्रोवाइड करती हैं, बैंक से बोरो भी करती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें स्टूडेंट, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नॉर्थ ईस्ट के अंदर में ऐसी कौन सी जो ट्राइब है जिसने पहले जो टी है उसका जो कल्टीवेशन है वो किया था। तो ये आपको पता होना चाहिए। ये बेसिकली आपको रेगुलर बुक्स के अंदर नहीं देखने के लिए मिलेगा, काफ़ी ज़्यादा आप सर्च करोगे या आपको अगर लिटिल बिट इंटरेस्ट होगा तो ही आपको इस तरीके का जो क्वेश्चन है वो आप सोल्व कर सकते हो। एक तो आपको ऐसा देखिए कि आपको सभी क्वेश्चंस है वो अटैम्प्ट नहीं करने होते हैं, कभी-कभी ऐसे क्वेश्चंस भी होते हैं उनको ना अटैम्प्ट करना भी एक अटैम्प्ट करने के बराबर ही माना जाता है, क्योंकि उसके मोर चांसेस हैं इनकरेक्ट होने के, जब आपको उस क्वेश्चन के बारे में कुछ भी नहीं पता है। तो यहाँ पे आपको दो तीन इन्फॉर्मेशन टी के बारे में होनी चाहिए। एक तो टी को, टी का जो प्लांटेशन है उसको पानी की काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत होती है, बट पानी उसके लिए स्टैगनेंट नहीं होना चाहिए। तो ऐसे जो हिली एरियाज़ होंगे वहाँ पे जो टी का जो प्लांटेशन है वो किया जाता है, क्योंकि पा-, पानी वहाँ पे स्टैगनेंट ना हो और वो निकल जाए बारिश होने के बाद में। हमारा जो नॉर्थ ईस्ट का एरिया है उसके अंदर जो टी प्लांटेशन है वो ब्रिटिश के द्वारा किया गया था। और आप देखिए कि जो चाय और चाइना की जो मोनोपोली है, जो कंपनी, जो ईस्ट इंडिया कंपनी हुआ करती थी, उसकी जो मोनोपोली है उसको अबोलिश कर दिया था और एक्सेप्ट किया गया था चाय और चाइना को। और ये चाय और चाइना की मोनोपोली है इसको भी 1833 का जो एक्ट था उसके अंदर अबोलिश कर दिया गया था, क्योंकि 1813 के अंदर अलाउ नहीं किया था, उसके अंदर चाय और चाइना के अंदर अलाउ थी कंपनी की मोनोपोली। यहाँ पे जब नॉर्थ ईस्ट के अंदर जब चाय का जो प्रोडक्शन है, जो एसोसिएशन है वो स्टार्ट किया गया ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा, तो बाहर की जो लेबर्स है वो लेके जाया करते थे। काफ़ी सारी जो ट्राइब्स है वो वहाँ पे लेके गए हैं, चाहे सेंट्रल इंडिया से हो चाहे कोई दूसरे स्टेट्स है वहाँ से। यहाँ का जो राइट आंसर है कि जो चाय का जो कल्टीवेशन एंड प्रोडक्शन है कि जो ब्रिटिश अथॉरिटीज़ के आने से पहले भी जो यहाँ पे जाना करते थे इसके बारे में, तो सिंगफोज नाम की एक ट्राइब है, वो लोग ये जाना करते थे। बुद्धिस्ट ये फेथ को फॉलो करते हैं सिंगफोज, या अरुणाचल प्रदेश के अंदर आपको पाए जाएंगे। इसके अलावा students tea board of India के बारे में भी आपको पता होना चाहिए। टी बोर्ड ऑफ इंडिया का जो हेडक्वार्टर है, जो टी बोर्ड ऑफ इंडिया है उसका जो हेडक्वार्टर है वो कोलकाता के अंदर है। स्टूडेंट कैलकाटा के अंदर इसका हेडक्वार्टर है, ये आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट अगर हम बात करें स्टूडेंट क्वेश्चन के बारे में, नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि इनमें से कौन सी रिवर ऐसी हैं जिसके, जिस रिवर के रिगार्डिंग में इंडिया और चाइना के द्वारा एमओयू शेयर के एमओयू साइन किया गया है डाटा शेयरिंग के रिगार्डिंग में। आप देखें कि यहाँ पे अगर हम बात करें कोसी रिवर के बारे में तो कोसी रिवर का जो ओरिजिन है वो कहाँ से, नेपाल से देखने के लिए मिलता है। इसको बिहार के शोक के रूप में भी जाना जाता है कि सोरो बिहार है, क्योंकि इनके द्वारा जो सेडिमेंट्स हैं वो बोरो किए जाते हैं काफ़ी सारे, और वो सेडिमेंट्स जब रिवर के कोर्स के अंदर डिपॉजिट होते हैं तो शिफ्टिंग करती हैं ये अपना कोर्स कोसी नदी। इसी वजह से इसको बिहार का एक दुख है या सोरो बिहार के रूप से भी जाना जाता है। स्टूडेंट, सतलुज रिवर के बारे में आपको पता होना चाहिए जो मानसरोवर से निकलती है, जो वेस्टर्न तिब्बत है। आप देखिए कि तिब्बत इस तरीके से जो वेस्टर्न पार्ट से आपको यहाँ पे सतलुज देखने के लिए मिलेगी और ईस्टर्न पार्ट से आपको जो ब्रह्मपुत्र है वो देखने के लिए मिलेंगी। तो ये जो दोनों नदी हैं इनके साथ में इंडिया ने जो एमओयू है वो साइन किया है, पर डाटा शेयरिंग की अगर हम बात करें उसको फॉलो नहीं किया जाता है। आप देखिए कि काफ़ी बार जो चाइना के द्वारा जो डैम कंस्ट्रक्शन के जो कंसर्न्स हैं वो इंडिया के द्वारा रेज किए जाते हैं। काफ़ी सारे जो डैम्स हैं उनके द्वारा ब्रह्मपुत्रा नदी है उसके ऊपर भी बनाए गए हैं। सतलुज नदी की अगर हम बात करें इंडिया के अंदर जो एंट्री है वो शिपकिला जो पास है, शिपकिला जो पास है उस पास से ये इंडिया के अंदर एंटर करती है, ये आपको पता होना चाहिए। और ये ईस्टर्न फ्लोइंग रिवर है इंडस वाटर ट्रीटी की। इंडस वाटर ट्रीटी क्या है? छः इंडस जो सिस्टम है रिवर्स का, जिसके अंदर छः नदियां हैं, मेजर जो नदी हैं वो सिक्स नदी हैं। तीन नदियां जो वेस्टर्न फ्लोइंग रिवर्स हैं वो पाकिस्तान को हैं कि पाकिस्तान वहाँ पे जो अपना कंस्ट्रक्शन है जो जिस तरीके से यूटिलाइज करना है वो कर सकता है। जो है अगर हम बात करें इंडस है, चेनाब है और झेलम है, ये पाकिस्तान को नदियाँ दी गई हैं। इंडिया के पास कौन सी हैं? रावी, ब्यास और सतलुज। अब इंडिया क्या वेस्टर्न फ्लोइंग रिवर्स के ऊपर कुछ भी नहीं कर सकता, तो रन ऑफ द रिवर के अंदर में कि रिवर जिस स्पीड से चल रही है उसी पानी को यूज़ करते हुए यहाँ पे कोई अपना प्रोजेक्ट है वो इस्टेब्लिश कर सकता है इंडिया वेस्टर्न फ्लोइंग रिवर्स के अंदर भी। इंडस वाटर ट्रीटी के अंदर आपको जो वर्ल्ड बैंक है उसके द्वारा इस ट्रीटी को ब्रोकर किया गया था इंडिया और पाकिस्तान के बीच में, और परमानेंट इंडस कमीशन है दोनों कंट्रीज़ को इस्टेब्लिश करना है प्रॉपर कम्युनिकेशन के लिए जो दोनों कंट्रीज़ के द्वारा इस्टेब्लिश किया गया है, और उनकी जो मीटिंग्स हैं वो आपको देखने के लिए मिलती हैं। नेक्स्ट अगर क्वेश्चन की बात करें, नेक्स्ट क्वेश्चन है आई स्टेम के बारे में। आई स्टेम बेसिकली पूछा गया है कि आई स्टेम जो इनिशिएटिव है ये किसके रिगार्डिंग में है, ये जो पोर्टल है। तो आई स्टेम आई स्टेम के बारे में आपको पता होना चाहिए कि जो आई स्टेम का जो इनिशिएटिव है basically Indian science and technology and engineering facility के रिगार्डिंग में है, और इसका मेन मोटिव यही है कि आई स्टेम के द्वारा जो science technology engineering and mathematics है उसके अंदर जो अपॉर्चुनिटीज़ हैं उसको क्रिएट किया जा सके। अभी देखिए रिसेंटली जो आई स्टेम का जो कॉन्सेप्ट है science technology engineering and mathematics, इसके अंदर में अभी रिसेंटली जो हमारी प्रिंसिपल साइंटिफिक एडवाइजर होते हैं उनके द्वारा एक कॉन्सेप्ट चलाया गया है वेस्ट का। अब वेस्ट क्या है? Women in the engineering science and technology, womens का जो प्रमोशन है उसके करने के रिगार्डिंग में। तो इसी वजह से जो आई स्टीम का जो कॉन्सेप्ट है वो news के अंदर में था। ये स्टेम का जो कॉन्सेप्ट है वो यूपीएससी के द्वारा काफ़ी बार पूछा जा चुका है कि स्टेम सेक्टर बेसिकली किस सेक्टर से रिलेटेड है, science technology engineering and mathematics से रिगार्डिंग में है। और इसी सेक्टर के अंदर महिलाओं का जो योगदान है उसको इंक्रीज करने के मेन मोटिव है गवर्नमेंट का। तो आई स्टेम प्लेटफॉर्म तो यहाँ पे जो रिसर्च की जो एक्टिविटी है, जो रिसर्च एंड डेवलपमेंट है उसको प्रमोट करने के रिगार्डिंग में है। नेक्स्ट अगर हम बात करें स्टूडेंट्स, नेक्स्ट यहाँ पे टॉपिक है कि जो हमारे प्रिंसिपल साइंटिफिक एडवाइज़र हैं उनके बारे में यहाँ पे बोला गया है। तो हमारा जो पहले साइंटि-, प्रिंसिपल साइंटिफिक एडवाइज़र कौन हुआ करते थे उसके बारे में आपको पता होना चाहिए। तो स्टूडेंट्स प्रिंसिपल साइंटिफिक एडवाइज़र का जो कॉन्सेप्ट है, तो यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है स्टूडेंट्स कि जो प्रिंसिपल साइंटिफिक एडवाइज़र की जो पोस्ट है वो कैसे क्रिएट हुई। तो आप देखिए कि 1998 के समय में हमारा जो कैबिनेट सेक्रेटरीट है उनके द्वारा प्रिंसिपल साइंटिफिक एडवाइज़र की जो पोस्ट है वो क्रिएट की गई थी। और हमारे जो, अ, फॉर्मर जो प्रेसिडेंट हैं डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम, उनके द्वारा पहली बार ये जो पोस्ट है फर्स्ट प्रिंसिपल साइंटिफिक एडवाइज़र हुआ करते थे इंडिया के। अभी अगर हम बात करें प्रेजेंट समय में विजय राघवन नाम के विजय राघवन नाम के जो पर्सन हैं वो प्रेजेंट समय में हमारे प्रिंसिपल साइंटिफिक एडवाइज़र हैं। स्टूडेंट्स अगर हम बात करें सेकंड टॉपिक की, तो पे-, जो पीएम की जो scienti-, science technology and innovation advisory council है, एक 9 मेंबर्स की काउंसिल होती है। इस काउंसिल को हेड किया जाता है हमारे प्रिंसिपल साइंटिफिक एडवाइज़र के द्वारा। तो दोनों स्टेटमेंट यहाँ पे करेक्ट हैं। फर्स्ट हमारे प्रिंसिपल साइंटिफिक एडवाइज़र थे डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम। तो स्टूडेंट्स यह आज का हमारा क्विज है। इस क्विज से रिलेटेड जो भी इन्फॉर्मेशन है उसको आप रेगुलरली रिवाइज कीजिए, जो भी हमने यहाँ पे डिस्कस किया है। और रेगुलरली आप स्टडी करोगे स्टूडेंट्स, आपको प्रिपरेशन में कहीं ना कहीं हेल्प करेगा। किसी भी टॉपिक को आप देखिए उसको रेगुलरली रिवाइज जरूर से करना। तो thank you students, thank you very much.